आज की जमाने में सोसल मेडिया एक ऐसी प्लैटपॉम है जहां लोग खुद को फेमस बनाने के लिए कुछ भी कर जाते हैं कोई स्पेस से कुछ जाता है तो कोई ट्रक के निचा आ जाता है जो की 32 के करीब वाल्ड रेकॉर्ड भी जीच चुके हैं केविन फास ने 2009 को एक लाग अटासी हजार आट सो त्रिस किलो ग्राम एक जाहांच को खिच कर गिनिस बुक आप वाल्ड रेकॉर्ड पे अपना नाम लिगवा चुके हैं इसके अलावा भी कई वर्ल्ड रेकॉर्ड अपना नाम करवा चुके हैं। जैसे कि 15 कार को एक सत्थ खीचना, गिनिस बुक अप वर्ल्ड रेकॉर्ड पे इसे दुनिया का सबसे ताकादवर पादरी का किताब भी दिया जा चुका है। नमबर फोर दोस्तो सरीर में आँग लागाना किसी जान लेवा खत्रों से कम नहीं है। औस्टलिया के रहने वाला जोसेब नमक एक बैक्ती ने गिनिस बुक में अपना नाम लिखाने के लिए पूरा सरीर में आँग लागाया। और एक घोड़े से 5 मिनिट 42 सेकंड में ही 582 मिनिटर दूरी तक खिचवाया। दोस्तो ये बहुती रिस्की वाला काम था क्योंकि जरा सभी गलती उसका जान ले सकती थी। पर बहुती बाखोबी से इस काम को उसने अंजाम दिया और गिनिस बुक आप वाल्ल रेकॉर्ड पर उसका नम दर्ज हुआ। आपने पेराशूट के सहारे प्लेन या चट्टानों से चलंग लागाते हुता साइथ देखे होंगे। पर इस पेस से सिधा धर्ती पे चलंग साइथ नहीं देखे होंगे। आज हम बात कर रहे हैं औस्टलिया के रहने वाले स्काइडावर फेलिक्स बाव्गाटनर की बारे में। जो की हिलियम मेलून से 36 किलोमेटर उपर स्पेस में जाकर वहां से सिधा धर्ती पे चलंग लागाया। निचे आने वक्त उसका स्पीड 1333 किलोमेटर पर आवास था और इसे निचे आने में सिर्फ 5 मिनिट लगे। फेलिक्स के सक्सेस पुली स्पेस से जम लगा के दिखाया और गिनिस बुक अप वर्ल रेकॉर्ड में उसका नाम दर्जुआ। नमबर टू एक मक्ही काटने पर कितना ज़्यादा दर्द होता है हम सभी जानते होंगे। अगर नहीं जानते है तो जिसे काटा है उसे एक बज़डूर पूछ लीजिए। दुनिया में ऐसे भी कुछ लोग होते हैं जिसे मक्ही से बहुत ही जादा प्यार होता है। हम बात कर रहे हैं चाइना के रहने वाला रुवान नमक एक ब्यक्ति की जो अपने सरीर को 6,37,000 मक्ही से भर लिया। रुवान का जरा सभी गलती उसका जान ले सकती थी। सारे मक की और रुवान की वेट मिला कर 63 किलोगिराम था और रुवान ने सिगरेट पीते हुए अपना नाम गिनिस बुक अप वर्ल रेकॉर्ड में लिखाया। नमबर वान दुनिया में ऐसे भी कुछ लोग है जो अपना पावर इस्तिमाल करके फेमस हो चुके है। हम बात कर रहे हैं फ्रांच मौलनार की जो की 2014 में अपने दोनों हाथ और दोनों पाव को एक रस्ति से बांध कर 4 मोटो सैकल के साथ जोड दिया। और 4 मोटो सैकल को एक साथ किचवाया फ्रांच ने 24 सेकंड तक 4 बाइक को रोक के रखा। सोचिए कि ये कितना स्ट्राम हो सकता है। उसके बाद फ्रांच का नाम गिनिस बूक अप वाल्ल रेकॉर्ड पर दर्ज हुआ। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक सेयर और कॉमेंट करना मात भूलियेगा। मिलते हैं ऐसे एक और वीडियो के साथ तब तक बने रहे हमारा चैनल दुनिया की जानकरी के साथ।